केंद्री मंत्री हैं संजीव बालियान जीनदूस्तान esse exclusive बातषीट में उन्डोंने इस बात से इंकार किया कि जाटों में किसी तरह की कोई नाराजगी है जाट बीजेपी से नाराज नहीं है बलकि बीजेपी को समर्थन करेंगे विदान सबाचुनावों में पश्यमी उत्तरपदीश में और गडबंधन को लेकर कहा कि दरसल ये तो नेताओं का गडबंधन है जो गडबंधन है और इस सब के बीच बड़ी बात उनकी तरफ से ये बड़े जाट जो लीडर है उनसे आप लोग की बैठक है ग्रीमंत्री अमिशा भी रहेंगे क्या है एजंडा क्या है और क्यों इस तरह के बैठक बलाएगी है देखिए अभेशा होता है तो जब चुनाव आते हैं तो प्रमुख लोगों की बैठक ली जाती है कोविड का म सामला है तो इस वेसे एक रेलिया तो होनी पारी तो जो मैत्मून लोग हैं सभी नेता हमारे मिशा जी कराना गए थे या कल योगी जी मुझे अफ़नर आ रहे हैं तो अलग-लग जहोंब अलग-लग-लग कुछ मैत्मून लोग के साथ बैठ रहे हैं कोविड के प्रोटोकॉ होते हैं अलग-लग जो कहीं भी को प्रभावशाली लोग होते हैं हर तरह के लोग मिटिंग का परपस आपने कहा को मतब चुनाओं से समन्नित है क्योंकि यह हुआ था कि जो कही बार की जाट नेता लोग जाट कुम्मिनिटी थोड़ा नाराज है आपने यह मनाने कोशिश क तो आज यह बैठक क्या उसी दिशा में है देखिए हमेशा हमारे उपर ही क्यों पड़ती है मैं समझ नहीं पाया कि हम नराज है जाट नराज है ऐसा कुछ नहीं है जाटों ने पहले बार्दिनता पार्टी वोड़ती वे अभी बहुत बड़ा तबका बार्दिनता देखिए, ये गठबंदन जो है, ये दिली और लखनों का गठबंदन है, जमीन का गठबंदन नहीं है सबके अपने का अपने गठबंदन नहीं क्यांगाए और ग। कोई किसी कहने से नहीं जाता उसकी हर जगा मिदवार की चोश होती है depending upon the part the party has a good वो गलत बात है, ऐसा नहीं करना चीए, चुकि हम ने दम की तो काज तक किसी की सेन की ने